बर्फ़ी की रेसिपी की पॉपुलैरिटी को देखते हुए फिर से एक बार मैं आपके सामने बर्फ़ी लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मैंने देसी घी घर में ही निकाला था, उसका जो रेसिड्यू बच जाता है उसको आप खुरचन भी बोलते हैं, उसको मैंने पीस लिया है एक ग्राइंडिंग जार में डाल के। साथ ही मैंने जितना रेसिड्यू है, जितना खुरचन है, उतना ही मैंने सूजी को रोस्ट कर लिया है और उसको भी डाल के हम फाइन कर लेंगे। फाइन कर लेंगे, साथ ही ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाता है। और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें हम डालेंगे जितना सूजी लिया है, यानी कि एक कटोरी सूजी पे एक कटोरी ही चीनी डालेंगे कढ़ाई में और हम उसमें आधी कटोरी पानी डाल देंगे। चीनी और पानी डालने के बाद मैंने गैस को ऑन कर दिया है और हम इसे लगातार चलाते हुए चीनी को मेल्ट करा लेंगे। चीनी जब पूरी तरीके से पानी में डिज़ोल्व हो जाएगी तब तक हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच रोज़ वाटर या फिर कोई और भी आपके पास एसेंस हो तो आप उसे डाल सकते हैं, कोई फ्लेवर जो भी आपको पसंद हो, कुछ ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें हल्का सा येलो फूड कलर ऐड कर दिया है, आप ऐड भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे भी स्किप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग फूड कलर खाने में नहीं पसंद करते तो आप स्किप कर सकते हैं। चाशनी हमारी हल्की चिपचिपी सी हो चुकी है क्योंकि हमारा चीनी अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया। अब हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, चाशनी में हमें कोई तार वार नहीं देखना है, सिर्फ एक चिपचिपी सी चाशनी ही रेडी करनी है। तो चाशनी में जैसे ही पहला बॉयल आएगा, चाशनी आपकी चिपचिपी सी तैयार हो जाती है। तो इस चाशनी में पहला बॉयल आ गया है और एक चिपचिपी सी चाशनी तैयार हो गई है। एक बार मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, टूटती हुई सी एक तार सी जो बन रही है, इट मीन्स हमारी चिपचिपी सी चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब इस जो हम लोगों ने खुरचन और रवा के मिक्सचर को रेडी किया था उसे हम इसमें डाल देंगे। ये काम हमें फटाफट से करना है, अदरवाइज़ चाशनी आपकी गाढ़ी हो जाएगी। और अगर आपको लगता है कि आपकी चाशनी हल्की सी गाढ़ी हो गई तो आप इसमें दो चम्मच पानी ज़रूर डाल दें। साथ ही मैंने बेसन को भी रोस्ट करके रखा था और हम इन सारी चीज़ों को इस चाशनी में डाल देंगे। बेसन, रवा, इन सारी चीज़ों को डाल दिया है मैंने और इन सभी मिक्सचर को हमें अच्छे तरीके से चलाना है। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, तेज़ फ्लेम पे बहुत तेज़ी से जमने लगता है, तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखते हुए हमें इसमें डालना है। आपने देखा कि मैंने इसमें ऊपर से घी का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया है। फ्लेम को लो रखते हुए मैंने इसे पकाया है हल्का सा एक दो से तीन मिनट और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी दूध। जो कटोरी मैंने स्टार्टिंग में सेट किया था बस उसी कटोरी से पूरा मेज़रमेंट है।
दूध डालने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक बार हम इसे चारों तरफ से चला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद पहले से एक ट्रे को मैंने ग्रीस करके रखा था जिसमें हमें इस बर्फ़ी को सेट कराना है, उसमें हम इस मिक्सचर को फटाफट से पलट देंगे। दोस्तों, ये काम हमें बहुत ही क्विकली करना होता है क्योंकि इसमें बर्फ़ी बहुत तेज़ी से सेट होती है। तो बर्फ़ी ऑटोमेटिक सेट हो जाए उससे पहले हमें इसे, इसको अच्छा सा शेप दे देना है। तो इस तरीके से इसमें फैला लेंगे ट्रे में और उसे हम फ्लैट कर देंगे। फ्लैट करने के लिए बेस्ट होता है कि आप किसी भी कटोरी के बेस को ग्रीस कर लें और उसको आप चारों तरफ घुमाते हुए ऊपर से चिकना कर लें। ऐसा करने से आपका जो मटेरियल है वो वेस्ट भी नहीं होता है और आप खटाखट से शेप भी दे पाते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल पर बहुत सी बर्फ़ी की रेसिपी पड़ी हुई है, लोगों ने काफ़ी उसे प्यार भी दिया है, तो आप भी उन बर्फ़ी की रेसिपी को देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। मैंने प्लेलिस्ट भी उसकी बना रखी है। साथ ही अब आती है इसकी गार्निशिंग की बारी। तो यहाँ पे मैंने आलमंड को चॉप किया था और चॉप्ड आलमंड्स को पूरे बर्फ़ी पे अच्छे से स्प्रेड करते हुए स्प्रेड कर दिया है और उसे भी हम हल्का सा कटोरी से प्रेस कर देंगे। बस प्रेस करने के बाद अब आती है इसकी कटिंग की बारी, जिससे कि इसका शेप बहुत ही अच्छा सा हो जाए। तो इसे सेट करने के लिए हमें रखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, खटाखट से सेट हो जाता है। तो मैंने नाइफ़ की हेल्प से इसको कट कर लिया है। आपको देख के ही लग रहा होगा कि कितनी ईज़िली ये, कितनी आसानी से ये कट हो जा रहा है। आपने देखा कितनी ही आसानी से ये बर्फ़ी की रेसिपी बन के तैयार हो गई। साथ ही हर महीने जब आप घी निकालते हैं तो आप इस बर्फ़ी को बना सकते हैं। मैंने खुरचन का यूज़ करते हुए बिना घी का इतनी अच्छे तरीके से बर्फ़ी बना के रेडी करके आपको दिखाया। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुँचाएँ। Thank you very much. पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बर्फ़ी को मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट बनी है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनी है, बहुत ही लाजवाब बनी है। धन्यवाद।